नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। मेरे चैनल desi gharelu Gyan में आपका स्वागत है। अभी आप एक पौधा देख पा रहे होंगे, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। इसे हमारे यहाँ bhatoyiya बोला जाता है, bhatoyiya। तो इसके फ़ायदे के बारे में आज जान लीजिए आप। तो मैं बताता हूँ आपको इसके फ़ायदे के बारे में, आप जानिए और सीखिए। दोस्तों, इसे bhatoyiya कहा जाता है और ये एक ऐसा पौधा है जैसे ये आपके दांत रोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। अगर आपके दांत में कीड़े लग गए हैं, आपका दांत सड़ जा रहा है, आप डॉक्टर को दिखा दिखा के परेशान हो गए हैं, आपके मसूड़ों से खून आता है, आपके मसूड़ों में सूजन रहता है, तो आप इसकी दातून कीजिए। इसकी दातून आप कीजिए, आप सिर्फ मात्र दस दिन इसकी दातून कर लीजिए, आप डॉक्टर को भूल जाएंगे। दांत वाले डॉक्टर से आपका नाता ख़त्म हो जाएगा, विश्वास मानिए आप। ये, ये, ये दांत के लिए इतना बढ़िया दातून होती है ना कि आप विश्वास नहीं कर पाएंगे। तो अगर आप दांत, मैंने जो बताया, जैसे आपके मसूड़ों से खून आ रहा है, आपके दांत में कीड़े लग गए हैं, आपका दांत रुक नहीं रहा है, आपका दांत सड़ते चला जा रहा है, तो आप bhatoyiya की दातून कीजिए। देख पा रहे होंगे, मैं अभी आपको तोड़ के दिखाता हूँ इसकी दातून आपको। एक मिनट रुकिए, मैं भी इसकी दातून तोड़ने की कोशिश करता हूँ, आपको दिखाता हूँ दातून इसकी कैसी होती है। जैसे नीम की दातून होती है वैसे इसकी भी दातून होती है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैं इसे तोड़ रहा हूँ। ये देखिए, मैंने तोड़ लिया इसको। अब मैं इसकी दातून बनाने की कोशिश करता हूँ। बस ऐसे आप इतना ले लीजिए और आप कूच कूच के दातून से रगड़ रगड़ के कर लीजिए दांत दांतों में अपने, और देखिए इसके फ़ायदे। फिर आप इसके पत्ते देख लीजिए, आपको पहचानने में आसानी होगी। ये देखिए इसके पत्ते, इसे bhatoyiya कहा जाता है हमारे देहाती भाषा में। अब अगर आप अगर इसको पा सकते हैं, अगर आप दांतों की रोग से परेशान हैं तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। आप एक बार इसका इस्तेमाल कर लेंगे, आपके दांतों में जो सड़न सड़न पैदा हो रही है, जो कीड़े लग गए हैं, जो मसूड़ों में सूजन रहती है, जो दांत से खून गिरता है, सब बीमारी आप भूल जाएंगे इससे। तो दोस्तों, आपने इसके, आप इसको देख रहे हैं, आप इसके बारे में समझ रहे हैं, तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। एक बार आप इस्तेमाल करेंगे तो आप दांतों के डॉक्टर को भूल जाएंगे, यकीन मानिए आप। तो दोस्तों, ये थी मेरी कुछ टिप्स आपके लिए desi gharelu Gyan में। आप ये देख रहे हैं, आप हमारे चैनल को सपोर्ट करें, चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो। तो मेरा बताने का मकसद यही था कि अगर आप दांतों के रोग से परेशान हैं तो आप इसकी दातून कीजिए और अपने दांतों के रोग से छुटकारा पाइए। धन्यवाद। खुश रहिए, मस्त रहिए।